तो दोस्तों, भारत की सबसे ज़्यादा लोकप्रिय कंपनी Tata Group ने बीते कुछ दिनों में कुछ ऐसे बड़े निर्णय लिए हैं जिनके बाद भारत की निर्भरता को काफ़ी हद तक ख़त्म किया जा सकता है। हाल ही में आई टाइम्स ऑफ India की रिपोर्ट के मुताबिक टाटा सन्स के chairman N Chandrasekaran जी ने बुधवार को एक रिपोर्ट देते हुए बताया कि Tata Group पूरी तरीके से भविष्य में आने वाली टेक्नोलॉजी को तैयार कर रही है। उनके मुताबिक Tata Group अब अपनी एक नई battery company को लॉन्च करने जा रही है, जिसके लिए Tata Group की तरफ से उसका blueprint पूरी तरीके से तैयार कर लिया गया है। जानकारी के लिए आपको बता दें कि भारत में चीन, साउथ कोरिया, जापान जैसे बहुत सारे देशों से लिथियम आयन सेल्स और बैटरी पैक्स को इंपोर्ट किया जा रहा है, जिनके चलते उनके जो डिज़ाइंस हैं उनको उन्हीं कंट्री के हिसाब से डिसाइड किया गया है, जिसके कारण भारत में कई इलेक्ट्रिक स्कूटर्स में आग लगने के खतरे सामने आए हैं। और अगर इन बैटरीज की मैन्युफैक्चरिंग भारत में की जाएगी तो ये आग लगने का खतरा काफ़ी हद तक कम किया जा सकता है। वहीं जानकारी का आपको बता दें कि Tata Group अपनी एक नई यूनिट के ऊपर काम कर रही है जो गुजरात के धोलेरा स्मार्ट सिटी में है, जहां पर स्पेशली लिथियम आयन सेल्स और बैटरीज का प्रोडक्शन किया जाएगा। वहीं Chandrasekaran जी ने Tata Group के न्यू सुपर ऐप का एग्जाम्पल देते हुए बताया कि हमारे जो भी कंज्यूमर्स हैं उनको अब ज़्यादा इलेक्ट्रॉनिक्स में इंटरेस्ट है, यानी कि आने वाले फ्यूचर में इलेक्ट्रॉनिक्स की डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ेगी और इसीलिए टाटा भारत के अंदर इसी साल के अंदर तीन नई यूनिट्स पर काम करेगा, जहाँ पर स्पेशली सेमीकंडक्टर और इलेक्ट्रॉनिक्स का प्रोडक्शन किया जाएगा। कंपनी के मुताबिक कंपनी वैश्विक बाजारों के लिए एसजी और टेलीकॉम गियर्स के लिए अपनी कंपनी को लॉन्च कर रही है, ताकि हमारी जो निर्भरता है दूसरे देशों पर उसको काफ़ी हद तक ख़त्म किया जा सके और हम अपने प्रोडक्ट्स को ऑल ओवर ग्लोबली एक्सपोर्ट कर पाएँ। वहीं आपको याद होगा कि टाटा ने बीते कुछ दिनों में कई नए कॉन्सेप्ट इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को लॉन्च किया है, जिसमें शामिल हैं टाटा कर्व, टाटा विन्या, टाटा एस ईवी और टाटा नेक्सन ईवी मैक्स। इनमें से कुछ कॉन्सेप्ट ईवीज को 2025 तक लॉन्च किया जाएगा। इन सभी के लॉन्चिंग से पहले टाटा देश के अंदर इलेक्ट्रॉनिक्स और बैटरी प्रोडक्शन के ऊपर काम करेगी, जहां पर कंपनी के मुताबिक कंपनी के कुछ व्हीकल्स जैसे कि Tata Motors की नेक्सन ईवी, टिगोर ईवी जैसे मॉडलों पर भारत में बहुत ही अच्छा रिस्पांस मिला है और जिसके चलते Tata Group न सिर्फ एक पावर सोर्स यानी कि सिर्फ इलेक्ट्रिक व्हीकल या फिर पेट्रोल या डीजल व्हीकल्स पर काम नहीं कर रही है, बल्कि अब हाइड्रोजन फ्यूल्स के ऊपर भी काम कर रही है, जिनके कुछ मॉडल्स को लॉन्च किया गया है टाटा की तरफ से, जहां पर हाइड्रोजन फ्यूल से चलने वाली बसेस को भी इसी साल टाटा की तरफ से लॉन्च किया जाएगा। वहीं टाटा के मुताबिक टाटा ने जो अविन्या कार को लॉन्च किया है वो अब तक की सबसे ज़्यादा एडवांस कार मानी जा रही है, जिसको 30 मिनट की फास्ट चार्जिंग के बाद 500 किलोमीटर दूरी तक का आसानी से चलाया जा सकता है। सो ओवरऑल इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग देखा जाए तो टाटा अल्टरनेटिव फ्यूल जैसे कि hydrogen fuel cell, electric vehicle, electronics, यहाँ तक कि अब रिसाइकलिंग बिजनेस में भी एंट्री कर रही है, जहाँ पर रिसाइकलिंग के प्रोसेस से हाइड्रोजन को प्रोड्यूस किया जाएगा, जो एक बहुत नया कॉन्सेप्ट होने वाला है India के लिए और इसको बिल्कुल रॉ मटेरियल से बनाया जाएगा, यानी कि जो भी देश के अंदर वेस्ट या कचरा है उससे यहाँ पर हाइड्रोजन को प्रोड्यूस किया जाएगा, जो पॉल्यूशन की समस्या को कम करेगा। साथ ही साथ एक ऐसे फ्यूल को भी प्रोड्यूस किया जाएगा जो पॉल्यूशन नहीं करेगा। तो Tata Motors ने भारत के अच्छे भविष्य के लिए कई बड़ी तैयारियां बना ली हैं। टाटा के इस बड़े डिसीजन के बारे में आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। भारत के ऐसे ही यूजफुल एंड इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलेंगे हम आपको एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, भारत माता की जय।